तो दोस्तों आज है सत्रह नवंबर 2022 और आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए Brightcom Group Ltd का Complete Share Analysis. और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें विशाल जी ने कमेंट किया था, ठीक है। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो-, साबित होने वाला है। आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए बिना स्किप किए। इस video में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों video की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास TRADING करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप Groww जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना TRADING अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप Groww में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा Groww की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपनी बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो ये है इस कंपनी का सितंबर 2022 का क्वार्टरली रिजल्ट, ठीक है। रेवेन्यू पे आप देख सकते हो कंपनी को ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट हुआ है लगभग साढ़े बावन परसेंट के आसपास, और नेट इनकम रहा कंपनी का इक्यावन परसेंट इस साल में। न, अ, अ, अर्निंग पर शेयर देखेंगे तो लगभग, अ, थर्टी परसेंट के आसपास कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। लेकिन वही कंपनी का not not, net profit margin जो है वो एवरेज पे गया है, वो वन परसेंट के आसपास कंपनी को लॉस हुआ है इस साल में। ऑपरेटिंग इनकम देख सकते हो कंपनी का 55% के आसपास कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। कंपनी का कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू भी बहुत अच्छा है, कंपनी को इस साल में प्रॉफिट हुआ है कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे 56.6% का। तो चलिए हम सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल को समझते हैं, उसके बाद दोस्तों इस कंपनी का टोटल फिगर्स भी अब आपको मैं बताऊंगा कि इस क्वार्टर में कंपनी को एग्जैक्टली कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना लॉस हुआ है, ठीक है। तो Brightcom Group जो है बेसिकली ये IT में भी काम करता है, लेकिन इसका जो मेन बिजनेस है वो आपका मतलब News सेक्टर का, मतलब News मीडिया सेक्टर पर ये कंपनी काम करता है। इसका आप टोटल मार्केट कैप देख सकते हो 7022 करोड़ कंपनी का मार्केट कैप है यहाँ पे। और करंट शेयर प्राइस देखेंगे तो पैंतीस रुपये के आसपास आ चुका है। हाईएस्ट रहा इस साल में इस कंपनी का एक सौ तेईस रुपया। और अगर लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा लगभग तीस रुपया, ठीक है। तो इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है अभी लगभग ऑल टाइम लो के आसपास है, सबसे निचले स्तर पर है। कंपनी का बुक वैल्यू अगर देखेंगे तो बुक वैल्यू इस वक्त साढ़े पैंत-, साढ़े तीस रुपये के आसपास है, तीस रुपया साठ पैसे के आसपास है। लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी आपको डिविडेंड भी देने वाला है अच्छा खासा। इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर दोस्तों बहुत ही अच्छा है, साढ़े उनतीस परसेंट के आसपास है इस वक्त इसका नंबर है, तो एक अच्छा नंबर्स माना जाता है यहाँ पे। रिटर्न ऑन इक्विटी का भी नंबर्स बहुत ही अच्छा है, यहाँ पे साढ़े इक्कीस परसेंट के आसपास है रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स। यहाँ पे फेस वैल्यू देख सकते हो, कंपनी का फेस वैल्यू इस वक्त दो रुपये का। तो चलिए अभी जान लेते हैं इस कंपनी का जो भी डिटेल्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हो company is almost debt free, और दूसरा stock is trading at one point thirteen times its book value. तो कंपनी का वैल्यूएशन जो है वो सस्ता हो चुका है। कंपनी का शेयर प्राइस जैसे जैसे नीचे गिरता गया इसका वैल्यूएशन भी इस वक्त अच्छा हो गया है, ठीक है। तो ये एक अच्छा मौका बन चुका है इस कंपनी पे निवेश करने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए। Company is expect to give good quarter, आने वाला जो क्वार्टर रहेगा कंपनी अच्छा एक्सपेक्ट करता है जो कंपनी का टीम है। बस यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग जो है वो साढ़े अठारह परसेंट का है। यहाँ पे एटलीस्ट कम से कम फोर्टी परसेंट प्लस होना चाहिए मेरे POINT OF VIEW से अगर देखा जाए तो इस कंपनी का, ठीक है, क्योंकि कंपनी इतना मार्केट कैप इतना बड़ा है तो इसका एटलीस्ट प्रोमोटर्स भी कम से कम होना चाहिए। तो प्रोमोटर्स धीरे धीरे अपना होल्डिंग्स घटा रहा है, जिसकी वजह से रिटेल इन्वेस्टर भी कंपनी छोड़ छोड़ के धीरे धीरे मतलब भाग रहा है, तो जिसके कारण से इसका शेयर प्राइस में लगातार गिरावट जारी है। तो ये चीज़ें अगर सही हो जाता है दोस्तों तो आने वाले दिनों में ये कंपनी फिर से हायर हाई बनाना शुरू कर देगा, ठीक है। इसका प्रोमोटर्स का होल्डिंग देख सकते हो, तीन साल में कंपनी का जो प्रोमोटर्स है बीस परसेंट, साढ़े लगभग इक्कीस परसेंट के आसपास प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स घटा लिया है। यहाँ पे इक्कीस परसेंट और यहाँ पे अठारह परसेंट, लगभग चालीस परसेंट के आसपास हो जाता है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे ठीक ठाक था, लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा गड़बड़ यही हुआ, मैं आपको बता चुका हूँ प्रोमोटर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा मैटर करता है बड़ी कंपनियों के लिए, ठीक है। अगर प्रोमोटर्स एग्जिट हो जाता है तो वहाँ पे फिर स्मार्ट इन्वेस्टर जो है वो भी धीरे धीरे स्टेक बेच के निकलना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी क्या क्या करता है। ये कंपनी IT भी, IT पे भी काम करता है, सॉफ्टवेयर भी बनाता है, कंप्यूटर्स पे भी काम करता है, और ये स्मॉल मीडियम जो भी है इसका, इस पे काम करता है कंपनी, ठीक है। मैं आपको इस कंपनी का टोटल सितंबर क्वार्टर में कितना कंपनी को प्रॉफिट हुआ है दिखा देता हूँ। तो एक्सपेंस देख सकते हो एक हज़ार एक सौ तिहत्तर करोड़ कंपनी का जो एक्सपेंस हुआ है इस साल में, सितंबर के क्वार्टर में, और सेल हुआ है कंपनी को एक हज़ार छः सौ तिरासी करोड़ का। तो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में पाँच सौ दस करोड़ कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जबकि जून दो हज़ार बाईस के जो क्वार्टर का रिजल्ट था उससे बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आया है। नो डाउट कंपनी रिजल्ट भी अच्छा लेके आया है। यहाँ पे क्वार्टर, क्वार्टर एंड क्वार्टर देख सकते हो टू सेवेंटी सेवन से कंपनी का जो प्रॉफिट हो चुका है नेट प्रॉफिट में थ्री थ्री ट्वेंटी वन। तो क्वार्टर एंड क्वार्टर कंपनी का अच्छा प्रॉफिट है। यहाँ पे देखेंगे लगातार तो यहाँ पे कंपनी ग्रोथ पे ही है। बस प्रॉब्लम वही है कि जो प्रोमोटर्स है वो क्यों भाग रहे कंपनी से, एग्जिट क्यों हो रहा है, वो सबसे बड़ा जो है इस वक्त इस कंपनी के लिए सवाल खड़ा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस साल में कंपनी का एक्सपेंस हुआ है पाँच, चार हज़ार पाँच सौ सात करोड़ का और सेल हुआ है कंपनी का छः हज़ार चार सौ पच्चीस करोड़ का। तो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में एक हज़ार नौ सौ अठारह करोड़ प्रॉफिट में है, जबकि मार्च दो हज़ार बाईस से बहुत ज़्यादा कंपनी जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में प्रॉफिट लेके आया है। और यहाँ पे इस साल का कंपनी का अगर नेट प्रॉफिट देखेंगे तो दोस्तों एकदम शानदार एक हज़ार एक सौ बयानवे, लगभग बारह सौ करोड़ के आसपास कंपनी को इस साल में प्रॉफिट हुआ है। पिछले साल मार्च दो हज़ार बाईस तक देख सकते हो कंपनी नौ सौ बारह करोड़ प्रॉफिट में था, जबकि यहाँ पे नौ से सीधा बारह, बारह सौ करोड़ पे आ चुका है। तो बहुत अच्छा कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बहुत अच्छा है। यहाँ पे देख सकते हो सेल्स ग्रोथ बीते दस साल में पंद्रह परसेंट का है, पाँच साल में भी पंद्रह परसेंट का, तीन साल में देखेंगे पच्चीस परसेंट का, रनिंग ईयर में देखेंगे तो नाइन्टी थ्री परसेंट का कंपनी का सेल्स ग्रोथ है। यहाँ पे profit growth, compounding profit growth देखेंगे दस साल में सत्रह परसेंट का है और पाँच साल में सोलह परसेंट का है। यहाँ पे तीन साल में देखेंगे सत्ताईस परसेंट का, रनिंग ईयर में हंड्रेड परसेंट कंपनी जो है प्रॉफिट ग्रोथ में है। इसका सी ए जी आर इस साल में थोड़ा सा नेगेटिव जा चुका है, आप देख सकते हो फोर्टी फोर परसेंट माइनस पर जा चुका है, लेकिन तीन साल में वन एटी थ्री परसेंट का है सी ए जी आर रहा कंपनी का।
इस कंपनी का अगर बैलेंस शीट देखेंगे तो बैलेंस शीट पे भी आपको लाइबिलिटीज़ और एसेट जो है यहाँ पे बढ़ोतरी किया है। देख सकते हो इससे पहले साल में पाँच हज़ार नौ सौ उनचालीस करोड़ का कंपनी के पास लाइबिलिटीज़ और एसेट्स था, जबकि अभी हो गया सात हज़ार तीस करोड़ का। तो कंपनी बिजनेस को भी बढ़ा रहा है धीरे धीरे। अच्छा, एक अच्छी मतलब नंबर्स है यहाँ पे। मैं आपको प्रोमोटर्स का होल्डिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो प्रोमोटर्स का इस वक्त होल्डिंग जो है 18.47% का, और यहाँ पे एफ I S का जो होल्डिंग है 14% का है, ठीक है। एफ I S ने भी थोड़ा सा बढ़ाया है, 13.55 था, यहाँ पे 14 हो चुका है। यहाँ पे डोमेस्टिक इन्वेस्टर का 0.05% है। कुल मिला के यहाँ पे 67.45% जो है ये पब्लिक का होल्डिंग है यहाँ पे। तो ओवरऑल दोस्तों कंपनी का फंडामेंटल सब कुछ ठीक ठाक है, ठीक है। बस यहाँ पे जो है एफ इसका ही गड़बड़ है थोड़ा सा। इस कंपनी में जो होल्ड प्रोमोटर्स का होल्डिंग है वो बहुत कम है, जिसकी वजह से जो बड़े इन्वेस्टर है, स्मार्ट इन्वेस्टर, वो लोग इस कंपनी पे भरोसा नहीं कर पाता है, क्योंकि प्रोमोटर्स कम है इस वक्त, प्रोमोटर्स का होल्डिंग। तो ये है इस कंपनी का जो नेगेटिव पॉइंट है, मेन नेगेटिव पॉइंट, आपको यही चीज़ें ध्यान रखना है। और अगर आप रिस्की इन्वेस्टर है तो आप इस कंपनी पर बिल्कुल निवेश कर सकते हैं, बस आपको स्टॉप लॉस का जो इस्तेमाल करते रहना पड़ेगा, नहीं तो स्टॉप लॉस के बगैर लॉस ज़्यादा हो सकता है। तो अभी हम लोग इस कंपनी का थोड़ा बहुत चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं। तो चार्ट पैटर्न के मुताबिक आप देख सकते हो आज के दिन पाँच परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है ये कंपनी। कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा होने के बावजूद भी कंपनी लगातार डाउन ट्रेंड पे है। इस वक्त देखेंगे इस हफ्ते में कंपनी ने लगभग ढाई परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। मंथली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो ग्यारह परसेंट का इस महीने में नेगेटिव रिटर्न है। इस महीने में सबसे निचले स्तर पे है लगभग कंपनी, इसका जो शेयर प्राइस। सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखा जाए तो यहाँ पे फोर्टी फोर परसेंट मतलब लगभग आधा हो चुका है निवेशक का पैसा इस कंपनी में। यहाँ पे एक महीना छः महीना पहले देख सकते हो इसका शेयर प्राइस सिक्सटी फोर रुपीज़ का हुआ करता था, सिक्सटी फोर रुपीज़ का शेयर आज गिर के थर्टी फोर पे आ चुका है। तो बहुत तेज़ी से नेगेटिव रिटर्न दे चुका है ये कंपनी। एक साल में भी आपको सेम दिखेगा, फोर्टी सिक्स परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। एक साल से ये कंपनी जो है लगभग एक सौ दस पंद्रह रुपये के आसपास घूम रहा था, एक सौ दस पंद्रह रुपये का शेयर आज चौंतीस पे आ चुका है। तो यहाँ पे, यहाँ पे जो ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है निवेशक उनके लिए तो नुकसान है, पर यहाँ पे जो रिटेल इन्वेस्टर नया इन्वेस्ट करने को सोच रहे हैं उनके लिए यहाँ पे फ़ायदा है, क्योंकि उनको सौ रुपये का शेयर यहाँ पे पैंतीस रुपये पे आज मिल रहा है। मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे ग्यारह सौ पचास परसेंट का अभी भी शानदार रिटर्न है, इतना गिरने के बावजूद भी, ठीक है। और यहाँ पे मैक्स टू मैक्स दिखा देता हूँ मैं आपको इस कंपनी का। मैक्स टू मैक्स बहुत ज़्यादा नहीं है, यहाँ पे एक सौ पचपन परसेंट का रिटर्न है। इसका लिस्टिंग हुआ था जब शेयर शुरुआत हुआ था दो हज़ार पंद्रह में, आपका इसका तेरह रुपया शेयर प्राइस हुआ करता था, ठीक है। तेरह का शेयर गिर के कितना एक दो रुपये पे भी आ चुका था। बट फाइनली दो हज़ार इक्कीस में देखेंगे, दो हज़ार इक्कीस मई अप्रैल मई को यहाँ पे कंपनी पे एक रैली आया, एक बहुत अच्छा रैली आया कि यहाँ पे दो तीन रुपये का शेयर यहाँ पे सीधा सौ रुपया क्रॉस कर चुका था, लगभग एक सौ सत्रह अठारह रुपया हो चुका था। तो यहाँ पे मुनाफा बना चुका है जिसको बनाना था, बट यहाँ पे भी अभी भी मौका है क्योंकि इसका शेयर प्राइस बहुत ऊपर से नीचे आया है। तो आने वाले दिनों में अगर प्रोमोटर्स इस कंपनी में कुछ करता है अच्छा, तो यहाँ पे डेफिनेटली प्रॉफिट होने की पूरी चांसेस है।
तो आप किसी भी कंपनी पे निवेश करने से पहले अपनी तरफ से कंपनी को प्रॉपर रिसर्च कर लेना दोस्तों, उसके बाद ही निवेश करना। ये थी हमारा इस कंपनी को लेकर POINT OF VIEW। आपका क्या POINT OF VIEW है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले video में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारे video को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत DHANYAWAD।